अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब करिए चैनल को और बेल आइकन को दबाइए, लाइक करिए, शेयर करिए। बहुत ही इम्पोर्टेंट आज मैं, जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने आधार कार्ड में अपडेशन करा सकते हैं और उसकी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर में जाएंगे और इंटरनेट पर जाके वहाँ टाइप करेंगे ऑनलाइन अपॉइंटमेंट। उसके बाद आप देखेंगे कि एक साइट खुल के आ जाएगी, book and appointment. Book and appointment में आप जैसे क्लिक करेंगे वहाँ पे आपको एरिया सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा। एरिया आप सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि मैं सेलेक्ट करूँगा दिल्ली का, तो दिल्ली का सेलेक्ट करूँगा तो दिल्ली में तीन आपको आधार जो केंद्र है वो दिखाई देंगे। तो मेरे को मैं इंद्रलोक मेट्रो स्टेशन सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं सेलेक्ट करने के बाद प्रोसीड कर देता हूँ। प्रोसीड करने के बाद आपसे ये मोबाइल नंबर मांगेगा। सो दोस्तों आप ये ध्यान रखिए, मोबाइल नंबर जो आप टाइप करेंगे वो बिल्कुल करेक्ट मोबाइल नंबर होना चाहिए। अगर वो मोबाइल नंबर सही नहीं होगा तो आपको ओटीपी आने में दिक्कत रहेगी। तो मैं यहाँ पे मोबाइल नंबर टाइप कर देता हूँ और साथ के साथ मैं मोबाइल नंबर तो टाइप कर ही रहा हूँ। ऊपर आप देखेंगे कि इसमें न्यू आधार, आधार अपडेट और मैनेज करके एक टैब आ रहा है। आपको आधार अपडेट पे क्लिक करना है क्योंकि आपको अपने आधार में कुछ चेंजिंग करानी है। इस वजह से आप आधार अपडेट को ही क्लिक करेंगे। आधार अपडेट क्लिक करने के बाद आप मोबाइल नंबर बिल्कुल सही डालेंगे। मोबाइल नंबर अगर आपका गलत रहेगा तो आपको फिर दिक्कत हो जाएगी, आप उसमें कुछ भी चेंज नहीं करा पाएंगे। तो ये बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है, चाहे थोड़ा सा टाइम लग जाए, पर आपका जो मोबाइल नंबर है वो बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल सही होना चाहिए। जैसे कि मैं ये टाइप कर दे रहा हूँ टेन नंबर। उसके बाद कैपेचे कोड आपसे मांगेगा। आप कैपेचे कोड आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, अगर कोई गलत आपको सही लगता है तो जब कैपेचे कोड डाल देंगे उसमें जनरेट ओटीपी पे आप क्लिक कर देंगे। जनरेट ओटीपी क्लिक करने के बाद आ, आपके पास सिक्स डिजिट का एक ओटीपी आएगा आपके मोबाइल नंबर में मैसेज के थ्रू। आपको ओटीपी डालना है, ओटीपी बिल्कुल सही डालना है। अगर ओटीपी गलत रहेगा तो आप मान लीजिए नेक्स्ट पेज पे आप नहीं जा पाएंगे। तो मैं आपको एक गलत ओटीपी डाल के और दिखाता हूँ। देखो अगर आप गलत ओटीपी डालेंगे तो इस टाइप से एरर आएगा। मैं दोबारा से आपको ये चीज़ करके दिखा देता हूँ। मैं एक बार दोबारा से ओटीपी गलत डाल के या चेंज करके डाल देता हूँ, जिससे आपको ये देखिए फिर से गलत आ गया। अब मैं आपको इसलिए करके दिखा रहा हूँ कि आप इसके बाद भी सपोज गलत हो जाते हो, आपका एक ऑप्शन है रिसेंट ओटीपी का, यानी आप जब रिसेंट ओटीपी पे क्लिक कर देंगे, रिसेंट ओटीपी पे क्लिक करने के बाद ये देखिए आपको फिर एक फ्रेश ओटीपी नंबर आएगा। उस ओटीपी को आप यहाँ पे डालेंगे, जो कि फ्रेश ओटीपी के लिए आपने रिक्वेस्ट किया था। फ्रेश ओटीपी जैसे ही आ जाएगा, आपके मैसेज पे आएगा, सिक्स डिजिट का होगा, एक टाइम फ्रेम होता है, उस टाइम के अंदर ही आपको डालना पड़ेगा और आगे के लिए आप नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद आप देखिए इसमें दिखा रहा है अपॉइंटमेंट टाइम, मतलब अपॉइंटमेंट टाइप की चीज़ का आपको करना है, मतलब अपडेट कराना है, क्या कराना है, वो सारा आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। फिर उसका आपसे आधार नंबर मांगेगा, आपको इसमें अपना आधार नंबर, जिस भी आधार नंबर पे आपको अपडेट कराना है वो आधार नंबर इसमें आपको टाइप करना रहेगा। आधार नंबर आप सभी को पता होगा, आपके आधार कार्ड पे वो नंबर लिखा रहता है, आपको वो अपना आधार नंबर इस पर टाइप करना है। मैं आधार नंबर इस पर टाइप कर देता हूँ और उस पर नाम भी डालना पड़ेगा। जो आधार नंबर, जिसका आधार नंबर है उस व्यक्ति का नाम भी आपको यहाँ पे टाइप करना पड़ेगा। बिना नाम टाइप करे आप नहीं करा सकते। आप इसमें वेरिफिकेशन टाइप क्या रहेगा ये आप देख लीजिए, डॉक्यूमेंट देंगे, क्या करेंगे तो डॉक्यूमेंट ही है। फिर इसके बाद ये नीचे वाला स्टेट क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। नेक्स्ट पेज पे आप ये देखेंगे कि आपको क्या अपडेट कराना है, नाम अपडेट कराना है, जेंडर कराना है, मोबाइल नंबर अपडेट कराना है, ईमेल आईडी अपडेट कराना है, एड्रेस आपको, डेट ऑफ बर्थ, तो जो आपको चेंज कराना है आप क्लिक कीजिए। मैंने अगर नाम के लिए जाता हूँ तो नाम पे क्लिक करूँगा, अब वो पूछेगा करेक्ट नाम आप बताइए, करेक्ट नाम आप इसमें डाल देंगे जो भी आप नाम चाहते हैं, और उसका प्रूफ क्या है उसका प्रूफ आए भी आपको डालना रहेगा। मतलब अगर जो आप नाम डाले उस करेक्ट डॉक्यूमेंट आपके पास क्या है, डेट ऑफ बर्थ या बर्थ ऑफ सर्टिफिकेट या फिर कोई और डॉक्यूमेंट है, तो डॉक्यूमेंट आपको वो सिलेक्ट करना रहेगा। आप ये देखिए बहुत सारे डॉक्यूमेंट दिखा रहे हैं, आपको इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करना है जिससे कि वेरीफाई हो पाए कि ये नाम बिल्कुल आप जो भी करेक्शन करा कराना चाहते हैं वो नाम इस डॉक्यूमेंट में बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है। उसी डॉक्यूमेंट से वेरीफाई करा के और फिर आपका ये जो आधार कार्ड में नाम अपडेशन का है, मैं इसमें देख लेता हूँ, काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट हैं, काफ़ी सारे ऑप्शन आ रहे हैं, कोई भी एक ऑप्शन आप इसमें चूज कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ कि ये वाला जो ऑप्शन है, ये वाला ऑप्शन मैं चूज करता हूँ और चूज करने के बाद ये देखिए मैंने चूज़ कर लिया है, और चूज़ करने के बाद मैं नेक्स्ट पेज पे जाने के लिए क्लिक करूँगा, जिससे कि क्या रहेगा कि आपका ये दो जो फेज़ है वो आपका अपडेट हो जाएगा। अब मैं दूसरे फेज़ पे आने से पहले एक बार फिर से दोबारा वेरीफाई करूँगा। अभी मैं तीसरे तीसरे फेज़ पे आ गया हूँ। अब मेरे को ये डेट सेलेक्ट करनी है कि कौन से डेट पे आपको अपॉइंटमेंट चाहिए। तो आप ये देखेंगे कि जो भी आप डेट सेलेक्ट कर रहे हैं वो खाली डेट होनी चाहिए। अगर उस पर पहले से अपॉइंटमेंट होगा तो आप उस डेट पे अपॉइंटमेंट नहीं ले सकते हैं। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आप ये देखिए सारे ये स्लॉट बुक दिखाई दे रहे हैं, यानी मैं इन डेट्स पे तो बुकिंग करा ही नहीं सकता किसी भी हाल में। मुझे खाली स्लॉट ही देखना पड़ेगा। मुझे नेक्स्ट मंथ या फिर नेक्स्ट डेट देखनी पड़ेगी कि वो डेट वो दिन खाली है कि नहीं है। आप देखते रहिए, मैं हर सारे एक एक दिन इसमें देख रहा हूँ कि कौन सा दिन इसमें खाली है। जो भी दिन खाली रहेगा वो मैं ट्राई कर लूँगा। हाँ। और इसी तरीके से ये देखिए, कोई भी डेट इसमें दिख नहीं रही है। मैं एक बार मैं फाइनल डेट देख लेता हूँ इसमें और दूसरे मंथ में देख लेता हूँ। ये सितंबर में भी नहीं आ रही है, सितंबर में भी मैंने देख लिया। और इस टाइप से आपको ये डेट सेलेक्ट करते रहना है। जो भी खाली स्लॉट होगा वही खाली स्लॉट पे आपको चेक करना रहेगा। अब देखिए सितंबर में तो मेरे को नहीं दिख रहा है। ये सारी चीज़ें मैंने ट्राई कर ली हैं। अगस्त में देखता हूँ मैं, अगर अगस्त में मिल जाती है तो अगस्त में मैं करा लेता हूँ। सितंबर में नहीं है और इसमें भी नहीं दिखाई दे रही। मैं सोच रहा हूँ सितंबर में मिल जाए, लेकिन अगस्त में देख लेता हूँ एक बार। अगस्त, सितंबर, सितंबर में एक दो तीन इस डेट पे मैं सेलेक्ट करवाता हूँ।
और ये मैं पीछे भी एक बार देख लेता हूँ, अगर आपको डाउट है तो पीछे जाके एक बार भी आप चेक कर सकते हैं उसमें नंबर, जिससे कि फाइनल करने से पहले आपको क्लियर रहना चाहिए, कोई दिक्कत ना हो। इस वजह से मैं एक बार नाम और सारी चीज़ें दोबारा से चेक कर लेता हूँ। अब ये देखिए, सितंबर में मुझको ये डेट दिखा रहा है और ये ये भी दिखने रहा, ये दिख गया। ये देखिए, ये खाली पड़े हुए हैं स्लॉट। अब इनमें से मैं एक डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ और टाइम भी देख लेता हूँ कि कौन से टाइम पे उस डेट पे मेरे को अपॉइंटमेंट लेना है। तो डेट और टाइम दोनों अपने हिसाब से आपको सेलेक्ट करने हैं।